1989 में Rakesh Jhunjhunwala जी ने बहुत सारे शॉर्ट सेलिंग किए थे। शॉर्ट सेलिंग मतलब पहले स्टॉक बेचे, बाद में खरीदे, और उन्होंने इस बेट से करीब करीब 50 करोड़ रुपीस, जी हाँ 50 करोड़ रुपए कमाए। इसके बाद करीब करीब 1992 में, जी हाँ जब हर्षद मेहता का एरा चल रहा था, उस समय पे Radhakishan Damani जी, जो कि डी मार्ट के फाउंडर एंड ओनर है, और उनके साथ Rakesh Jhunjhunwala सर ने साथ में मिलके बहुत सारे स्टॉक्स को बेचा और उससे कमाए करीब करीब 200 करोड़ रुपए के आसपास। 2000 और 2001 में Radhakishan Damani जी, Ramesh Damani जी, शंकर शर्मा जी, Rakesh Jhunjhunwala जी और इन्हीं के साथ इनके पूरे कार्टल ने मिलके केतन पारेख के स्टॉक्स और काफ़ी सारे IT stocks including stocks like Infosys को बहुत बुरी तरीके से पीटा और उसके बाद उन लोगों ने मिलियंस एंड मिलियंस ऑफ पैसा बनाया। लॉजिकली अगर देखा जाए तो जब भी कोई शेयर बेच रहा है मार्केट में और बाद में खरीद रहा है तो वो इन्वेस्टमेंट नहीं होता, बिकॉज इन्वेस्टमेंट में तो आप शेयर्स लेते हैं और लंबे अवधि तक वेट करते हैं। बट इन सभी लोगों ने, in fact most of the investors जो आज हम देखते हैं, उन्होंने अपना पैसा स्पेकुलेशन और ट्रेडिंग से बनाया। फास्ट फॉरवर्ड 2013 2014, अचानक से इनमें से हर व्यक्ति Investors में बदल जाते हैं। ये सभी के सभी लोगों को कहते हैं कि निवेश कीजिए, इन्वेस्ट कीजिए, ट्रेडिंग काफ़ी रिस्की है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है क्यों सभी प्रमुख TRADERS आगे चल के Investors में क्यों बदल जाते हैं? वेल, आज का वीडियो इसी विषय पे है। आज की इस वीडियो को सपोर्ट किया है धन ऐप ने। जी हाँ, धन एक बहुत ही प्यारा ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जिसका बहुत ही शानदार यूजर इंटरफेस है। इसके साथ साथ आप यहाँ पर अक्रॉस द एसेट क्लासेस, चाहे कमोडिटीज हो, चाहे करेंसीज हो, चाहे इक्विटी हो, चाहे एफएनओ हो, आप सब में ट्रेड कर सकते हो। इतना ही नहीं, इनका जो एग्जीक्यूशन स्पीड है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और इसी के साथ साथ आपको कुछ ब्रोकर्स में इश्यूज आता होगा out of the money option खरीदने में, वो धन में नहीं आएगा। धन की जो सबसे अच्छी बात मुझे लगती है वो ये है कि ये जिस तरह के ओपन इंटरेस्ट के चार्ट्स दिखाते हैं, जिस तरह से ऑप्शन एनालिसिस के लिए फ्री में इन्होंने टूल्स दिए हैं, वो वाकई लाजवाब है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप जाके ज़रूर चेकआउट कीजिए, because Dhan as a trading platform बहुत ही प्यारा है। तो जो सबसे पहला रीज़न है जिसके चक्कर में बहुत सारे लोग ट्रेडर से Investors बन जाते हैं, वो होता है समय, टाइम। आप लोगों को समझना पड़ेगा कि एक समय जब हम एटीज़ और नाइन्टीज़ की बात करते हैं तो उस समय पे कोई भी ट्रेडिंग टेक्निकल और फंडामेंटल के बेसिस पे नहीं करता। वो सभी के सभी इंफॉर्मेशन के गुलाम होते थे। हालांकि फंडामेंटल एनालिसिस का नाम कभी ना कभी लिया जाता था, लेकिन करता हर कोई स्पेकुलेशन ही था और information was the biggest strategy. उस समय पे कोई ये जाके नहीं देखता था कि, कि मूविंग एवरेज कैसा चल रहा है, कोई ये नहीं देखता था कि प्राइस एक्शन कैसा चल रहा है। हर कोई ये देखता था किसके पास ईज ऑफ इंफॉर्मेशन है, कहाँ से आप इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं, उसी के पास सबसे पहला एज रहता था।
कुछ ट्रेसेस आज के समय पे भी आपको देखे जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं किसी पे उंगली नहीं उठा रहा हूँ, बट जी का शेयर अचानक से बढ़ता है, उसके एक हफ्ते पहले ही एक एस इन्वेस्टर वहाँ पर अपनी पोजीशन बनाते हैं। आइडिया का शेयर जब कोविड के समय पे साढ़े तीन रुपये, थ्री एंड हाफ रुपीज़ पे आ जाता है, अचानक से एक एस इन्वेस्टर कहते हैं कि यहाँ पर हो सकता है आगे चल के कोई स्ट्रैटेजिक एक्विजिशन हो, और वो कुछ करोड़ के शेयर्स उठाते हैं और उसके कुछ दिनों बाद ही आइडिया का शेयर दस बारह रुपये पे मिलता है। तो इस सारी चीज़ों का इन्फॉर्मेशन के ट्रेसेस आपको आज के समय में मिल सकता है, लेकिन आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि आज because of technology ease of information सबके लिए ऑलमोस्ट सेम है, सबको एक्सेस है information other than a few people जिनको थोड़ा एडवांटेज होगा, insiders and operators, but more और लेस सबके पास इंफॉर्मेशन रहता है। तो ये एक जो ब्रिज हो गया, एक कम हो गया, उस चक्कर में काफ़ी सारे लोग स्पेकुलेशन से इन्वेस्टिंग की तरफ चले गए। दूसरा इशू है लिक्विडिटी का इशू या फिर वॉल्यूम्स का इशू। आज भी जब मेरे को एक बार में एक ऑर्डर पे, मतलब एक साथ अगर क्लिक करके मेरे को सिक्स थाउजेंड क्वांटिटीज एग्जीक्यूट करने हैं बैंक निफ्टी के, तो मैं नहीं कर पाऊंगा। क्यों? अगर मैं इन द मनी या एट द मनी में जाता हूं तो दस से बीस रुपए का स्लिपेजेस लग जाएगा, इवन if ये पूरा ऑर्डर मैं थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स में एग्जीक्यूट कर दूं। ऐसा इसलिए बिकॉज हमारे देश में इंडेक्स में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम और लिक्विडिटी होती है, but despite all these factors अभी भी उतनी लिक्विडिटी नहीं बनी है कि फास्ट और स्मूथ एग्जीक्यूशन हो सके। तो लिक्विडिटी के इशू के चक्कर में स्लिपेजेस बढ़ जाते हैं और कहीं ना कहीं ये बड़े लोगों का फंड तो बहुत बड़ा रहता है, फाइव हंड्रेड करोड़, थाउजेंड करोड़। तो इन लोगों को ये चीज़ पता है कि इतने बड़े एग्जीक्यूशन करने के लिए इनकी हालत ख़राब हो जाएगी, and that's why they feel it is safer to move towards investing. तो ये हो गया हमारा दूसरा रीज़न। रिस्क क्यों लिया जाए ज़्यादा अगर कम पैसे में भी अच्छी खासी कमाई हो सकती है। एक उदाहरण देते हैं। देखिए क्या होता है कि जब किसी व्यक्ति का कैपिटल कम होता है तो वो जाने अनजाने में ट्रेडिंग में ही आते हैं, बिकॉज उन्हें एक चीज़ के बारे में पता रहता है कि उनको कोई कैपिटल देने नहीं वाला है, उनकी कोई नौकरी नहीं है, तो कहाँ से कैपिटल कमाएंगे, तो वो ट्रेडिंग या स्पेकुलेशन में आते हैं, जिससे काफ़ी सारे लोगों ने अपने बेस कैपिटल को इनिशियल ईयर्स में बढ़ाया। लेकिन वो बढ़ाने के बाद उन लोगों को इस बात का भी एहसास रहता है कि ट्रेडिंग इज़ रिस्की, इसमें काफ़ी सारे रिस्क रहते हैं। अगर आप इंट्राडे ट्रेड कर रहे हैं तो नाइन फिफ्टीन से थ्री थर्टी के बीच में आपको क्विक डिसीजंस लेना पड़ेगा, वो भी इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल डिसीजंस। दोस्तों हम जीवन के छोटे-छोटे डिसीजंस लगाने के लिए दो तीन दिन लगा देते हैं, तो आप सोचिए क्या हमारी कॉग्निटिव एबिलिटी या माइंडफुलनेस इतना तेज़ है जो इतने जल्दी हम एग्जीक्यूट कर सकें। कुछ लोग करते हैं, बहुत लोग नहीं कर पाते। नेक्स्ट चीज़ ये रहता है कि उन लोगों को लगता है कि जब हमने एक एक्स वाई जेड कैपिटल बना लिया, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आप लोगों को कहूँ कि वन लाख रुपीज़ आपके पास हैं और आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ एवरी डे करने बनाने हैं, तो आप अनड्यू रिस्क लोगे और बहुत पॉसिबिलिटी कि आप अपने कैपिटल को उड़ा दोगे। लेकिन अगर मैं आपको कहता हूं कि आपको साल भर का ट्वेंटी लाख करना है और आपको मैं हंड्रेड करोड़ रुपीस देता हूं, दूंगा नहीं, लेकिन हाँ अगर वीडियो लाइक किया तो मैंने ऐसा सुना है लोगों के अकाउंट में आ जाते हैं हंड्रेड करोड़, तो लाइक करके देख लो। तो अगर आपको हंड्रेड करोड़ दिए तो आप ट्वेंटी लाख साल का नहीं बना पाओगे। फिर there is a high possibility, क्योंकि आप आराम से इन्वेस्ट करके थोड़े बहुत स्विंग लेके ट्वेंटी परसेंट जो साल भर में आप कमा पाओगे। तो ये चीज़ आपको समझनी होगी कि जैसे जैसे कैपिटल बढ़ता है आप लोगों की रिस्क टेकिंग कैपेसिटी थोड़ी सी कम हो जाती है। मैं इंडिविजुअल लेवल की बात कर रहा हूँ, इंस्टीट्यूशनल लेवल की बात नहीं कर रहा हूँ। नेक्स्ट रीज़न क्यों काफ़ी सारे ये जो ट्रेडर्स होते हैं वो Investors में तब्दील हो जाते हैं, वो होता है इनका lack of cognitive ability as they age. देखिए जैसे ही आप एज करेंगे तो आपकी ब्रेन की फंक्शनिंग कम होती है, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये साइंस कहता है। जैसे जैसे आप वृद्ध होते हैं तो आपकी कंसंट्रेशन करने की क्षमता कम हो जाती है, आपकी याद रखने की क्षमता कम हो जाती है, काफ़ी सारी चीज़ें कम होने लग जाती हैं, आपके रिफ्लेक्सेस स्लो हो जाते हैं, और ये सारी चीज़ों की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है जब आप ट्रेडिंग कर रहे हैं। तो जब ये सारी चीज़ें कम हो जाती हैं, ये सारी चीज़ें आपके अंदर ज़्यादा कब रहती है जब आप यंग होते हो। तो प्रॉब्लम ये हो जाती है बिकॉज ये सारी चीज़ें कम होने लगती है तो ये लोग वाइज इनफ होते हैं टू अंडरस्टैंड कि ट्रेडिंग तो बड़ा एक्शन पैक चीज़ होती है, इसमें ये सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी जो अब शायद हमारे पास नहीं है, तो इट्स बेटर अगर हम अपने आप को स्विच कर लें इन्वेस्टिंग के लिए। तो ये एक और रीज़न होता है। जो फिफ्थ रीज़न होता है वो है मार्जिन का। आप लोगों को बता दूं कि मैं जब लेट एटीज़ अर्ली नाइन्टीज़ की बात करता हूं तब बदला सिस्टम चलता था जिसमें कि हंड्रेड एक्स लेवरेज मिलता था। बाय द वे एटीज़ और नाइन्टीज़ की काफ़ी सारी कहानियां हमने अपने SCAM सीरीज़ की प्लेलिस्ट पे बनाई है, जाके चेकआउट ज़रूर कीजिएगा, आपको बड़ा मज़ा आएगा। उस पर आने वाले समय पे भी मैं और वीडियोस डालूंगा, अगर कमेंट्स में आप लोग SCAM लिखते हैं तो देखते हैं, जितने लोग अपना इंटरेस्ट दिखाएंगे उस हिसाब से हम डिसाइड करेंगे। तो मार्जिन्स काफ़ी हद तक कम हुए हैं। बदला सिस्टम में हंड्रेड एक्स का मार्जिन मिलता था, उसके बाद ये धीरे धीरे कम होते होते आ गया फिफ्टी एक्स पे, टू थाउजेंड्स के बाद ये धीरे धीरे आया फोर्टी एक्स पे। इनफैक्ट मैंने थर्टी फाइव फोर्टी तक भी किया हुआ है, जो ब्रोकर्स, लोकल ब्रोकर्स भी दे देते थे। फिर वो घट के ट्वेंटी एक्स हो गया, जो ब्रैकेट ऑर्डर और कवर ऑर्डर के थ्रू रिटेल को दिया जाता था। और फाइनली अब तो भाई मार्जिन एक तरीके से बचा ही नहीं है, फोर टू फाइव एक्स करते हैं। तो कहीं ना कहीं ये सारे जितने ट्रेडर्स हैं, पुराने ट्रेडर्स, उनको पता है कि जो रिस्क रिवॉर्ड उस समय पे मिलता था। I know काफ़ी लोग कहेंगे कि यार जब मार्जिन ज़्यादा था तो रिस्क भी तो था। ऑब्वियसली बहुत सारे लोग लुटे हैं, हमने बहुत सारी सुसाइड की कहानियाँ सुनी हैं, हमने बहुत सारे लोगों को लुटता हुआ देखा है। लेकिन आपको ये समझना है जो एक स्मार्ट स्पेक्यूलेटर था, जिसके पास इंफॉर्मेशन का एक्सेस था, जिसको पता था कि कल क्वार्टर रिजल्ट में ये होने वाला है, परसों ये होने वाला है, उसके लिए तो मार्जिन सोने पे सुहागा था ना। अगर आप ये भी पता करते हो कि कल रिजल्ट अच्छे आने वाला है और ये शेयर 10-20% ऊपर जाएगा, तो आप 100x लेवरेज के साथ भी अगर आप ट्रेड करते हो तो पैसे तो आप कमाओगे। तो Radhakishan Damani जी के टाइम पे, Rakesh Jhunjhunwala जी के टाइम पे और ये बाकी सारे लोगों के टाइम पे मार्जिन्स भर भर के थे, इसीलिए इन लोगों को एक और एडवांटेज यहाँ पे था। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है भाई इमेज बिल्डिंग। देखिए ट्रेडर्स को सोसाइटी में वैसे भी अच्छे से एक्सेप्ट नहीं किया जाता है, बट Investors को एक लॉजिकल इंसान माना जाता है। मतलब आप देखिए ट्रेडर्स को हमेशा एग्जाम्पल दिया जाता है हर्षद मेहता, जेसी लिवरमोर, इतने हेज फंड्स ख़त्म हो गए, इतने लोगों ने सुसाइड किया, लेकिन Investors के नाम पे हम Charlie Munger, Warren Buffett sir, ये सारे एग्जाम्पल्स देके किस्सा वहीं पे ख़त्म करते हैं। आपको ये चीज़ समझनी होगी मेरे दोस्त दैट इन्वेस्टिंग आपकी इमेज मेकओवर के लिए काफ़ी अच्छा है। सोसाइटी uh, इसको कहीं ना कहीं ज़्यादा एक्सेप्ट करती है बिकॉज एक जॉब होल्डर भी और कहीं ना कहीं आपके पेरेंट्स भी एक किसी पॉइंट पे, चाहे वो म्यूचुअल फंड हो या चाहे कोई और तरीका हो, उसके थ्रू उन्होंने इन्वेस्ट किया है। सो इसको एक ग्लोबल रिकग्निशन मिलता है, एक रिस्पेक्टफुल पोजीशन मानी जाती है। इसलिए इमेज बिल्डिंग के लिए काफ़ी सारे लोग इस पर शिफ्ट होते हैं। और फाइनल रीज़न ये है कि बिजनेस ओन करने का किक एक अलग रहता है। देखिए जब आप इक्विटी में निवेश करते हैं तब आप बिजनेस ओन करते हैं। ये बड़े-बड़े ट्रेडर्स जिन्होंने बहुत पैसा बनाया है, इन्होंने आज इतना पैसा इकट्ठा कर लिया है कि वो किसी कंपनी में 10, 15, 20, 30% तक का स्टेक ले सकते हैं अगर वो चाहें तो, और लिया भी है। अगर आप इन सभी के पोर्टफोलियो देखेंगे तो आपको पता लगेगा राकेश जी हों, राधाकिशन जी हों, इनके पास अच्छे स्टेक वाली भी कंपनीज हैं। And nothing can give you a better kick than other than trading, nothing can give you a better kick than owning business. तो ये लोग बिजनेसेस को ओन करते हैं जिससे इनको अच्छा भी लगता है, प्लस ये मैनेजमेंट डिसीजंस में जा सकते हैं, अपना होराइजन बढ़ा सकते हैं, नेटवर्क इससे बढ़ता है और नेटवर्क आज के समय में आपको अपॉर्चुनिटीज़ बना के देता है। और इसीलिए मेरे दोस्तों ये सभी के सभी लोग ट्रेडर्स से Investors में तब्दील हो जाते हैं। आशा करता हूँ आज के इस वीडियो से आपको समझ में आया होगा कि क्यों इतने सारे TRADERS Investors में चेंज हो जाते हैं। इसी तरह के और वीडियोस अगर आपको चाहिए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.